नमस्कार दोस्तों, मैं आपके अपने चैनल वैदिक ज्योतिष में आपका स्वागत करता हूं। प्यारे दर्शकों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल का आइकन दबाना ना भूलें।
दोस्तों, हमने ये प्रश्न कुंडली 4 अक्टूबर 2021 को बनाई थी। समय एक बजे से ढाई बजे दोपहर के बीच का समय था। हमारे मित्र आए थे और हमें उनके एक्सीडेंट होने का पहले से ही अंदाज़ा लग गया था, तो हमने तुरंत प्रश्न कुंडली बनाई थी और हमने कुछ उपाय बताए थे, शायद उन्होंने नहीं करे। चलिए देखते हैं किस तरह हमें अंदेशा हो गया कि एक्सीडेंट या कुछ अघटित घटने वाला है उनकी ज़िंदगी में। सबसे पहले जो लग्न आ रहा है, शाम, सामने आ रहा है, वो कुंभ लग्न आ रहा है। कुंभ लग्न के जो स्वामी होते हैं वो शनि होते हैं, वो जाकर बारहवें स्थान पर बैठ गए हैं, अपने स्वग्रह होके बैठे हैं, तो ज़्यादा नुकसान नहीं करेंगे, लेकिन नुकसान जरूर करेंगे। ये जो चीज़ है ये हॉस्पिटल या खर्चे का भाव है। ठीक है दोस्तों, एक चीज़ ये चीज़ अपने सामने आई कि कुछ ना कुछ हॉस्पिटल से रिलेट या कुछ खर्चा होगा। ठीक है दोस्तों, अब दूसरे आते हैं चंद्रमा पे। चंद्रमा यहाँ किसका क्या कारण होके बैठा है? चंद्रमा यहाँ रोग, गुप्त शत्रु, ऋण आदि का कारक है और जाके सातवें घर पर बैठा हुआ है। मित्र का घर है, लेकिन यहाँ ये भाव रोगेश का है। इस कारण से हमने चंद्रमा भी यहाँ अच्छा प्रभाव नहीं दे रहा है और ये लग्न को देख रहा है। लग्न मतलब वो व्यक्ति स्वयं, इस तरह जानते हैं। अब देखते हैं राहु की दृष्टि भी पड़ रही है, एक दो तीन चार पाँच, ये आकस्मिक दुर्घटना का भाव है। यहाँ तीन ग्रह बैठे हुए हैं, सूर्य, मंगल और बुध। मंगल पहल तीसरे घर का मालिक है और एक ये प्रोफेशन का मालिक है और पिता का मालिक है। ठीक है दोस्तों, और बुध संतान, प्रेम और कुछ आकस्मिक, लेकिन मंगल और बुध की जहां युति होती है, चाहे किसी भाव पे है, तो वो वहां पर कुछ नुकसान ही करता है। और राहु की आकस्मिक दृष्टि पड़ रही है और मंगल यहाँ सहायक कर रहा है एक्सीडेंट का। मंगल और बुध, सूर्य और मंगल यहाँ तेज के कारक हो गए। मंगल और बुध से तबाह होने का कारण है। राहु की दृष्टि पड़ी तो आकस्मिक, ये दुर्घटना का है, क्योंकि एक और आठ पहले ये जो तीसरा घर है ये छोटी मोटी यात्रा, मतलब यात्रा के समय एक्सीडेंट होना, क्या ये अंदेशा हो गया। एक चीज ये हो गया। और ये भी चीज हो सकती है कि प्रेम विवाह या प्रेम संबंध या इनका कोई, इनकी कोई संतान नहीं थी तो प्रेम संबंध हो सकता है, उसमें कुछ अनबन हो रही हो, ये चीज हो सकता है।
प्रोफेशन को लेके कुछ चिंता हो सकती है, ये चीज़ भी हमने जानी थी। लेकिन अगले दिन इनका एक्सीडेंट हो गया था, तो ये हमें अंदेशा ऐसे पता चला था। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। मेरे चैनल से जुड़े रहिए। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय माता जी।